Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, जो आज का वीडियो रहेगा ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण आपके लिए रहेगा। इसमें हम डिस्कस करेंगे जो काव्यशास्त्र है, भारतीय और पाश्चात्य काव्यशास्त्र, उसके अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को, ठीक है। तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, ज़्यादा यहाँ पर व्याख्या नहीं दूंगा, प्रश्नों को सीधे पढ़ूंगा और सीधे उत्तर दूंगा, क्योंकि वीडियो लंबा होने वाला है, इसलिए ये करूँगा, ठीक है। बाकी अगर अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उनका लिंक मिल जाएगा, उनके साथ भी आप जुड़ सकते हैं। और शुरू करने से पहले आपको हमारी टीम के द्वारा लॉन्च किए गए कोर्स दिखा देता हूँ, देखिएगा। बहुत से बच्चे कह रहे थे कि वे अभी तक LT Commossion और जो PGT Hindi के लिए नया बैच बिठाया गया उसमें एनरोल नहीं हो पाए हैं। तो आपने अगर एनरोल होना है तो आप उसमें एनरोल हो सकते हैं। LT Commossion और PGT Hindi के बैच की बात कर रहा हूँ मैं। देखिए इसमें आपको क्या मिलेगा, सुबह रोज़ आठ बजे आपको चैप्टर वाइज टॉपिक के अकॉर्डिंग सुबह आठ बजे चैप्टर वाइज टॉपिक के अकॉर्डिंग रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर मिलेंगे। क्या होगा? चैप्टर वाइज होगा, टॉपिक के अनुसार होगा और रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर मिलेगा सुबह आठ बजे। और फिर देखिएगा रोज़ पीडीएफ भी आपको उसका अवेलेबल करवाया जाएगा। अगर किसी को पीडीएफ भी संजो के रखना है तो आप पीडीएफ को भी भविष्य में संजो कर रख सकते हैं। पीडीएफ से पढ़ना चाहते हैं तो वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। इसी के साथ देखिए रोज़ टॉपिक के अकॉर्डिंग जो टेस्ट आपको मिलेगा, जो आपको लेक्चर आपको मिलेगा, उसका टॉपिक के अकॉर्डिंग टेस्ट भी होगा। कितने बजे? नौ बजे रात, ठीक है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप संपर्क कर सकते हो, इससे ज़्यादा जानकारी आपको मिल जाएगी। आप एट टू वन नाइन क्या नंबर है, eight two one nine three one two one two nine, यहाँ पर जो व्हाट्सएप नंबर करिए, सारी जानकारी आपको यहाँ पर दे दी जाएगी, ठीक है। तो जरूर जुड़िए, यहाँ पर आपको काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ें मिलेगी। आपकी जो कमीशन और PGT Hindi की तैयारी है काफ़ी दृढ़ हो जाएगी, ठीक है। चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं आज के लेक्चर को। तो यहाँ पर दिया गया है कि इन सूचियों को सुमेलित करिए, सूची एक को सूची दो के साथ दिया गया है। जो काव्य अलंकार है ये किसकी रचना हो जाएगी? तो काव्य अलंकार हो जाएगी भामह की रचना। नाट्यशास्त्र ये किसकी रचना हो जाएगी? भरतमुनि की। काव्यादर्श किसकी रचना हो जाएगी? दंडी की। और काव्य प्रकाश किसकी रचना हो जाएगी? मम्मट की। तो इस प्रकार से एक का दो कहाँ पर है? एक का दो विकल्प बी में ही है। इस प्रकार से विकल्प बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगर आप ध्यान से करते हो तो चार प्रश्न यहाँ से आपके बन जाते हैं, ठीक है, चार प्रश्न। फिर अगला प्रश्न है, इन्हें काल के आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिएगा। तो जो यहाँ पर काल सही होगा आरोही क्रम में तो वो हो जाएगा विकल्प ए। सबसे पहले नाट्यशास्त्र, फिर काव्यादर्श, फिर काव्य प्रकाश, फिर रस गंगाधर। विकल्प ए यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इन सूचियों को सुमेलित करिए। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है, कर लेते हैं।
यहाँ पर क्या है? वाक्यम रसात्मकम काव्यम। जो ये पंक्ति है, ये किसकी होगी, ये बतानी है। तो ये हो जाएगी आचार्य विश्वनाथ की पंक्ति। शब्दार्थो सहितो काव्यम, यहाँ पर निहितो लिखा है, निहितो नहीं होगा, सहितो काव्यम हो जाएगा। किसकी पंक्ति है? भामह की। रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम, ये किसकी पंक्ति हो जाएगी? तो ये हो जाएगी आपकी पंडित राज जगन्नाथ की पंक्ति। तददोषो शब्दार्थो सगुण बलंकृति पुनः क्यापि, किसकी पंक्ति हो जाएगी? तो ये आचार्य मम्मट की हो जाएगी। देखिएगा, हाल ही में हमने अपने कोर्स के लेक्चर दिए थे काव्यशास्त्र वाले, यहाँ पर जितनी भी ट्रिक थी मैंने आपको बता दी थी। जिन्होंने कोर्स लिया है उनको पता चल गया होगा कौन सी ट्रिक की मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर सही विकल्प आपका हो जाएगा वाक्यम रसात्मकम काव्यम। एक का सी का एक का तीन कहाँ बन रहा है? विकल्प सी में बन रहा है, तो विकल्प सी यहाँ पर सही हो जाएगा। तो चार प्रश्न यहाँ पर आपके तैयार हो जाते हैं। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य विश्वनाथ का समय है, तो बताइएगा जो आचार्य विश्वनाथ है इनका समय कौन सा होगा? तो जो विश्वनाथ जी थे इनका समय हो जाएगा चौदहवीं शताब्दी। आचार्य मम्मट को आप किस वर्ग में रखेंगे? जो मम्मट थे ये किस वर्ग के अंतर्गत आते हैं? ये आते हैं रसवादी। फिर अगला प्रश्न यहाँ पर है छः, अनलंकृति पुनः क्यापी को किसने काव्य लक्षण में स्थान दिया है? तो सही विकल्प हो जाएगा जो मम्मट थे इनके द्वारा अलंकृति क्या है, अनलंकृति पुनः क्यापी इस काव्य लक्षण में स्थान दिया है, सी सही विकल्प। फिर अगला जो प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, आचार्य दंडी किसे काव्य का अनिवार्य तत्व स्वीकार करते हैं? आचार्य दंडी अलंकार को काव्य का अनिवार्य तत्व स्वीकार करते हैं। फिर अनलंकृति पुनः क्यापी का विरोध किस आचार्य ने किया है? अनलंकृति पुनः क्यापी का विरोध किसने किया था? तो ये किया गया था आपका जयदेव जी द्वारा, आचार्य जयदेव ने। इसका जो प्रसार किसने किया? ये किया था मम्मट ने। अगला प्रश्न नौवां, विश्वनाथ के ग्रंथ का नाम बताइए। जो आचार्य विश्वनाथ है इनके ग्रंथ का नाम क्या होगा? साहित्य दर्पण। अगला प्रश्न देखिएगा दस, अदोषो पद किस आचार्य ने अपनी काव्य परिभाषा में रखा? तो जो ये पद है ये किसके द्वारा रखा गया था? ये रखा गया था मम्मट के द्वारा, विकल्प बी। इनमें से कौन सा पद मम्मट के काव्य लक्षण में है? अभी हमने ऊपर ये देखे थे। तो अदोषो, सगुणों, अनलंकृति पुनः क्यापी, ये तीनों के तीनों डी सही हो जाएगा यहाँ।
अगला प्रश्न दिया गया है, इन आचार्यों को काल के आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिएगा। तो सही विकल्प हो जाएगा विकल्प ए, सबसे पहले दंडी आएँगे, ममट आएँगे, उसके पश्चात विश्वनाथ पंडित राज जगन्नाथ, ये क्रम सही रहेगा। अगला है रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम, ऊपर ही हमने देखा था, इसका जो सही विकल्प हो जाएगा तो ये हो जाएगा पंडित राज जगन्नाथ। अगला प्रश्न है चौदह, वाक्यम रसात्मकम काव्यम, जो प्रस्तुत पंक्ति है किसके द्वारा काव्य लक्षण मानी गई है? तो जो आचार्य विश्वनाथ है इनके द्वारा ये मानी गई थी और ये रस से संबंधित पंक्ति मानी जाती है। चौदह का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने काव्य का प्रमुख तत्व माना है, किसे माना है? तो जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल थे तो ये मानते थे ध्वनि को काव्य का प्रमुख तत्व। पंद्रह का सही विकल्प यहाँ ए हो जाएगा। हृदय की मुक्तावस्था को रसदशा कौन मानते हैं? तो जो हृदय की मुक्तावस्था को रसदशा मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल, विकल्प भी सही। अगला है भूषण बिनु न बिराजे कविता बनीता मित, ये पंक्ति किस आचार्य ने कही थी? तो जो सत्रह का सही विकल्प हो जाएगा डी, केशवदास जी के द्वारा ये पंक्ति कही गई थी। अगला प्रश्न अठारह, केशव इनमें से किस वर्ग के कवि हैं? तो जो अठारह का सही विकल्प हो जाएगा केशवदास थे अलंकारवादी आचार्य या कवि। अगला प्रश्न है एक सूची को दूसरी सूची के साथ सुमेलित करना है, तो चलिए कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो देखिएगा रीति संप्रदाय है वामन के द्वारा दिया गया था, रस संप्रदाय भरतमुनि के द्वारा दिया गया था, अलंकार संप्रदाय आपका दिया गया था भामह के द्वारा, ध्वनि संप्रदाय आनंदवर्धन के द्वारा दिया गया था। अगर कर लेते तो सही चार प्रश्न यहाँ पर बन जाते हैं। जो चार चार कह रहा हूँ उनको नोट करना है, इसलिए चार कह रहा हूँ, ठीक है। आप ये मत सोचिएगा कि एक ही प्रश्न बन रहा है, चार प्रश्न बन रहा है। कैसे? प्रश्न एक, रीति संप्रदाय किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? वामन के द्वारा। रस संप्रदाय किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? भरतमुनि के द्वारा। और प्रश्न संख्या तीन, अलंकार संप्रदाय किसके द्वारा प्रतिपादित किया? भामह के द्वारा। प्रश्न संख्या चार, ध्वनि संप्रदाय किसके द्वारा प्रतिपादित किया? आनंद वर्धन के द्वारा। तो देखिए एक का तीन कहाँ पर है? विकल्प ए में ही हो जाएगा। इस तरह के प्रश्न जो है एंटी नेट में काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं, इसलिए काफ़ी जोर भी देता हूँ मैं इनको। अगला प्रश्न बीस, इन रचनाओं को काल के आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिएगा। तो जो बीस का सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर, तो यह हो जाएगा विकल्प सी, साहित्य लहरी सबसे पहले, कवि प्रिया, भावविलास और रसिकानंद, सी सही विकल्प।
अगला प्रश्न देखिएगा इक्कीस, इसमें पूछा गया है विशिष्ट पद रचना रीति किसका कथन होगा? तो ये कथन आचार्य वामन के द्वारा कहा गया था। औचित्य संप्रदाय के प्रवर्तक कौन होंगे? तो जो औचित्य संप्रदाय के प्रवर्तक थे तो ये हो जाएँगे क्षेमेंद्र। सौंदर्यमलंकार ये उक्ति किसकी है? तो सही विकल्प यहाँ पर तेईस का हो जाएगा, बामन की ये पंक्ति हो जाएगी। अगला प्रश्न है, अलंकार को काव्य पुरुष के आभूषण किस आचार्य ने बताया है? तो सही विकल्प चौबीस का हो जाएगा आपके समक्ष विश्वनाथ के द्वारा। सहसा सर्वत्र वक्रोक्ति को अलंकारो अपना अनाया बिना क्या है? सहसा सर्वत्र वक्रोक्ति का वक्रोक्ति ही को अलंकारा अनया बिना, ये कथन किस आचार्य का होगा? तो सही विकल्प यहाँ पर हो जाएगा भामह के द्वारा ये पंक्ति कही गई थी। वक्रोक्ति काव्य जीवितम कथन किसका होगा? तो जो ये कथन हो जाएगा कुंतक का। इनमें से धनंजय के ग्रंथ का नाम बताइएगा, कौन सा धनंजय जी का ग्रंथ हो जाएगा यहाँ पर? तो जो दशरूपक है ये धनंजय जी का ग्रंथ हो जाएगा। ध्वनि संस्थापक परमाचार्य कहा जाता है किसे? तो ये कहा जाता है मम्मट को। ध्वनि संस्थापक परमाचार्य मम्मट को कहा जाता है। अट्ठाईस का सही विकल्प यहाँ पर विकल्प सी हो जाएगा। इस प्रश्न पे थोड़ा सा द्वंद्व ये भी है कि कई स्थान पर आनंद वर्धन को भी माना जाता है कि इनके द्वारा ध्वनि संस्थापन में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। अगर मम्मट कहीं पर ना हो, आनंद वर्धन हो, तो आप इसे टिक करिएगा। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण ध्वनि संप्रदाय के तौर पर आनंद वर्धन माने जाते हैं। मैं अगर ये कहूँ कि आनंद वर्धन को ही आप ज़्यादा महत्व दीजिएगा मम्मट के स्थान पर भी, तो ये सही हो जाएगा, क्योंकि आनंद वर्धन ने ध्वनि के प्रचार हेतु कई महत्वपूर्ण कार्य किए थे। ठीक है, तो यहाँ पर हम विकल्प ए ही सही मानेंगे, आनंद वर्धन इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न उनतीस, औचित्यम रस सिद्ध काव्यस्य जीवितम, यह कथन किस आचार्य का होगा? तो जो उनतीस का सही विकल्प हो जाएगा तो ये हो जाएगा क्षेमेंद्र की प्रस्तुत पंक्ति हो जाएगी। अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है इकतीस, इसमें क्या पूछा गया है? विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगाद्र रस निष्पत्ति, किस विद्वान ने कहा ये कथन? तो ये कहा गया था आपका भरतमुनि के द्वारा। इनमें से रस का अवयव कौन सा नहीं है, नहीं पूछा गया है।
तो जो स्वभाव है ये नहीं होगा रस का अवयव, बाकी स्थायी भाव, संचारी भाव, विभाव ये तो होंगे ही होंगे। अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है बत्तीस, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है। तो चलिए कर लेते हैं, इसमें कितना टाइम लगता है, कम ही तो टाइम लगता है ऐसे प्रश्नों में। तो जो आरोपवाद है ये किसके द्वारा दिया गया था? भट्ट लोल्लट के द्वारा। फिर था अनुमितिवाद, ये किस विद्वान के द्वारा प्रतिपादित किया गया था? शंकु के द्वारा। भुक्तिवाद या फिर मुक्तिवाद ये किसके द्वारा दिया गया था? भट्टनायक के द्वारा। अभिव्यक्तिवाद ये किसके द्वारा प्रतिपादित किया था, गया था? ये अभिनव गुप्त के द्वारा किया गया था। चार प्रश्न यहाँ से हो जाते हैं आपके, सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है तैंतीस, इनमें से सात्विक अनुभाव के अंतर्गत नहीं आता है। तो कौन सा सात्विक अनुभावों के अंतर्गत नहीं आएगा उसका चयन करिएगा। जो हर्ष है ये सात्विक अनुभाव के अंतर्गत नहीं आता है, बाकी कंप, स्वेद, रोमांच ये आते हैं। संचारी भावों की संख्या कितनी मानी जाती है? तो तैंतीस संचारी भावों की संख्या मानी जाती है डी। अगला है पैंतीस, आलंबन की चेष्टाएँ किसके अंतर्गत आती हैं? तो जो आलंबन की चेष्टाएँ आएँगी ये उद्दीपन के अंतर्गत आती हैं। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है, अर्थात रस का नाम और फिर स्थायी भाव कौन सा होगा यहाँ पर। तो पैंत जो छत्तीस का सही उत्तर हो जाएगा, देखिएगा अद्भुत, अद्भुत का हो जाएगा विस्मय। जो अद्भुत रस है इसका स्थायी भाव विस्मय हो जाएगा। भयानक का कौन सा <coughs> भयानक का कौन सा होगा? भयानक का हो जाएगा भय। फिर जो रौद्र है, रौद्र का कौन सा होगा? क्रोध। फिर जो करुण का कौन सा हो जाएगा? तो करुण का हो जाएगा आपका शोक। तो जो सही विकल्प हो जाएगा विकल्प सी। अद्भुत का यहाँ से चार प्रश्न निकलेंगे। अद्भुत का हो जाएगा विस्मय। फिर जो भयानक का कौन सा होगा? भयानक का हो जाएगा आपका भय। और रौद्र का कौन सा होगा? क्रोध। और करुण का हो जाएगा शोक। श्रृंगार रस का स्थायी भाव बताइएगा। तो जो श्रृंगार रस का स्थायी भाव हो जाएगा तो ये हो जाएगा रति। काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है ये प्रश्न। रस का मूल आधार क्या है? तो जो रस का मूल आधार माना जाता है स्थायी भाव। किसका स्थायी भाव रस रूप में परिणत होता है? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा सामाजिक का। सामाजिक का स्थायी भाव रस रूप में परिणत होता है। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है। चलिए कर लेते हैं।
तो देखिएगा यहाँ पर भावकत्वम साधारणीकरणम, ये जो कथन किसके द्वारा कहा गया था? भट्ट नायक जी के द्वारा। परस्य ना परस्येति ममेति ना ममेति च, ये किसके द्वारा कही गई पंक्ति है? आचार्य विश्वनाथ जी के द्वारा। फिर साधारणीकरण आलंबनत्व धर्म का होता है, ये किसने कहा? तो ये कहा गया था आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा। साधारणीकरण कवि की अनुभूति का होता है, तो ये किसके द्वारा कहा गया था? तो ये कहा गया था डॉक्टर नगेंद्र के द्वारा। फिर से कहूँगा, देखिएगा यहाँ पर भावकत्वम साधारणीकरणम, ये जो कथन कहा गया था भट्टनायक के द्वारा। परस्य ना परस्येति ममेति ना ममेति च, ये आचार्य विश्वनाथ ने कहा था। साधारणीकरण आलंबनत्व धर्म का होता है, तो ये कहा गया था आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा। साधारणीकरण कवि की अनुभूति का होता है, तो ये मम्मट जी के द्वारा कहा गया था। फिर देखिए आगे है, साधारणीकरण की व्याख्या में मधुमती भूमिका का सहारा किसने लिया? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा आपका विकल्प श्याम सुंदर दास ने। श्याम सुंदर दास ने कहा कि जो साधारणीकरण की व्याख्या में मधु भूमिका, मधुमती की भूमिका महत्वपूर्ण रहती है, या फिर इसका सहारा लिया श्याम सुंदर दास ने। इनमें से कौन सी रचना आचार्य रामचंद्र शुक्ल की नहीं है, नहीं पूछी गई है, इसका ध्यान रखना है। तो जो सही विकल्प हो जाएगा रस सिद्धांत। बाकी चिंतामणि, रसमीमांसा, त्रिवेणी, ये तीनों ही आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक होगी, परंतु जो रस सिद्धांत है ये नहीं होगी। रस सिद्धांत के रचयिता का नाम बताइएगा। तो सही विकल्प यहाँ पर हो जाएगा जो डॉक्टर नगेंद्र है, इनकी पुस्तक हो जाएगी रस सिद्धांत। अगले प्रश्न की ओर रुख करते हैं। अगले प्रश्न में पूछा गया है आपसे, यात्रा के लिए निकलती रहती है बुद्धि पर हृदय को भी साथ लेकर, ये कथन किसने कहा है? तो ये कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने चिंतामणि नामक जो उनका ग्रंथ है वहां पर कहा था। इनमें से सौष्ठववादी आलोचक कौन माने जाते हैं? तो जो सौष्ठववादी आलोचक माने जाते हैं नंद दुलारे वाजपेयी। इनमें से प्रगतिवादी समीक्षक हैं, कौन से प्रगतिवादी समीक्षक के तौर पर जाने जाते हैं? ये सभी, रामविलास शर्मा भी, नामवर सिंह भी, शिवदान चौहान भी, ये ध्यान रखना है आपने। अगला है, काव्य शोभाकरान धर्मान अलंकार पक्ष्यते, ये कथन किसने कहा था? काव्य में शोभा ला, लाने वाले धर्म धर्म को अलंकार किसने कहा? तो दंडी मानते हैं ये सब। भावों का उत्कर्ष दिखाने और वस्तुओं के रूप गुण क्रिया का अधिक तीव्र अनुभव कराने में कभी-कभी सहायक होने वाली उक्ति अलंकार है, ये कथन किसने कहा, ये बताइएगा आप।
तो जो 48 का सही विकल्प हो जाएगा, रामचंद्र शुक्ल ने ये मत प्रस्तुत किया था। अगला है, न कांतामपि निर्भूषणम विभाति बनीता मुखम कथन किसका है? तो ये भामह के द्वारा कथन कहा गया था। अगला है, दंडी अलंकार को मानते हैं। क्या मानते हैं दंडी अलंकार को? तो ये मानते हैं काव्य का शोभा कारक धर्म अलंकार को। अलंकार के विषय में कौन सा कथन असत्य होगा? तो ये हो जाएगा अलंकार काव्य का शोभा कारक धर्म होगा, ये सत्य है। अलंकार केवल वाणी की सजावट के लिए नहीं, वे भाव की अभिव्यक्ति के विशेष द्वार हैं, किसने कहा? तो ये कहा था पंत के द्वारा। अगला है सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना है, चलिए कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए जो भट्ट लोल्लट है, ये ऊपर भी बताया था, उत्पत्तिवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं। शंकुक, तो ये माने जाते हैं अनुमितिवाद के। भट्टनायक, ये माने जाते हैं भुक्तिवाद या मुक्तिवाद। जो आचार्य अभिनव गुप्त हैं, ये माने जाते हैं आपके अभिव्यक्तिवाद के। फिर से बताऊंगा, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण ये तथ्य रहते हैं। भट्ट लोल्लट उत्पत्तिवाद के, शंकुक अनुमितिवाद के, भट्टनायक भुक्तिवाद के, आचार्य अभिनव गुप्त अभिव्यक्तिवाद के। तो यहाँ से भी आपके चार प्रश्न तैयार हो जाते हैं। तो दोस्तों देखिएगा कुछ इस प्रकार से आज का हमारा ये लेक्चर था। वीडियो का अंत करने से पहले फिर से आपको अवगत करवाना चाहूँगा कि LT Commossion और PGT Hindi के कोई तैयारी कर रहे हैं स्टूडेंट आप में से, तो वो जल्द से जल्द हमारे जो न्यू बैच में है एनरोल हो सकते हैं। यहाँ पर आपके लिए विशेष प्रावधान किया गया है। अगर आप लोग अभी भी एडमिशन लेते हैं तो अलग से जो बच्चे हैं उनको स्टडी मैटर दिया जाता है, उन्हें बैच में भी एनरोल किया जाता है, अलग से उनको मैसेज भी किए जाते हैं स्टडी हेतु, ठीक है। अगर अधिक जानकारी लेना चाहते हो तो यहाँ पर जो व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, यहाँ पर आप व्हाट्सएप करिए, आपको सारी जानकारी दे दी जाएगी, ठीक है। तो फिर से कहूँगा, अपनी स्टडी को सुदृढ़ करने के लिए, सफलता को कायम करने के लिए आप जो बैच है इसमें लाभ ले सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण ये बैच आपका रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर अपनी वीडियो का समापन कर लेते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।